जय माता दी। दोस्तों, बच्चों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Malti Sharma पर। आप सभी को नवरात्रि के पावन अवसर पर बहुत बहुत शुभकामनाएं। माता रानी आप सब पर अपनी बहुत बहुत कृपा बरसाए। नवरात्रि में माँ के नौ रूपों की पूजा की जाती है। पहले दिन माँ शैलपुत्री की पूजा की जाती है। पर्वतराज हिमालय के घर पुत्री रूप में पैदा होने के कारण इनका नाम शैलपुत्री पड़ा। माँ शैलपुत्री को कनेर के सफ़ेद फूल बहुत पसंद हैं। माँ की कृपा पाने के लिए माँ को गाय के घी का भोग या गाय के घी से बनी वस्तुओं का भोग लगाना चाहिए। ऐसा करने से माँ अपने भक्तों पर बहुत प्रसन्न होती है और भक्तों को मन चाहे वरदान देती है तथा धन धान्य और रोगों से मुक्ति दिलाती है। भोग लगाकर किसी मंदिर में या गरीब को दे देना चाहिए। अगर आपके पास माँ के नौ रूपों की फ़ोटो नहीं है तो माँ दुर्गा को ही भोग लगाया जा सकता है। अब मैं आपको पूजन विधि के बारे में बताती हूँ, पर उससे पहले जो बंधु मेरे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लें और साथ में बने बेल बटन को दबाना भी ना भूलें, ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों, बच्चों, इस दिन प्रातःकाल जल्दी उठकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें, मंदिर की अच्छे से सफाई कर लें, पूजा से पहले अखंड ज्योति प्रज्वलित कर लें और शुभ मुहूर्त में घट स्थापना कर लें। एक चौकी पर लाल कपड़ा बिछाएं, माता का चित्र स्थापित करें, गणपति जी का आवाहन करें। उसके बाद हाथ में लाल फूल लेकर माँ शैलपुत्री का आवाहन करें। माँ शैलपुत्री को कनेर के फूल अति प्रिय हैं। माँ शैलपुत्री को अक्षत, सिंदूर, धूप, गंध, पुष्प चढ़ाएं। माँ के मंत्रों का जाप करें, घी का दीपक जलाएं और माँ की आरती उतारें। माँ को गाय के घी या गाय के घी से बनी वस्तुओं का भोग लगाएं। इससे खुश होकर माँ अपने भक्तों पर कृपा बरसाती है। बोलो माता रानी की जय।